jharkhand सिपाही भर्ती के लिए होने वाले फिजिकल भर्ती परीक्षा में 12 अभ्यर्थियों की जानें जा चुकी हैं। इतना ही नहीं, 100 से अधिक उम्मीदवार अस्पताल में भर्ती हैं। बता दें कि इन दिनों बिहार और यूपी में भी पुलिस भर्ती परीक्षाएं चल रही हैं। हालांकि दोनों जगहों पर अभी लिखित परीक्षाएं समाप्त हुई हैं। इसके बाद यहां भी फिजिकल टेस्ट की बारी है। आइए जानते हैं jharkhand में कितने मिनट में कितने किलोमीटर की दौड़ लगानी होती है और बिहार और यूपी में ये समय और दूरी कितनी होती है। देखिए, jharkhand के एक्साइज डिपार्टमेंट में सिपाहियों की भर्ती हो रही है। ये भर्ती 10वीं पास उम्मीदवारों के लिए है। उत्पाद सिपाही के लिए जो भर्तियां निकली हैं उनके लिए फिजिकल टेस्ट कराए जा रहे हैं। फिजिकल टेस्ट के दौरान अभ्यर्थियों को 10 किलोमीटर की दौड़ 60 मिनट में पूरी करनी होती है। वहीं महिलाओं के लिए 40 मिनट में 5 किलोमीटर की दौड़ लगानी होती है। इसके अलावा सामान्य ओबीसी और साथ ही ओबीसी वर्ग के उम्मीदवारों की हाइट 160 सेंटीमीटर निर्धारित की गई है, जबकि छाती की चौड़ाई जो है वो इक्यासी सेंटीमीटर होनी चाहिए। एसटी और एससी उम्मीदवारों की हाइट 155 सेंटीमीटर और छाती उनासी सेंटीमीटर होनी चाहिए, जबकि महिलाओं के लिए हाइट 148 सेंटीमीटर तय की गई है। अब बिहार की बात करते हैं। बिहार पुलिस कांस्टेबल की भर्तियां हो रही हैं। यहां लिखित परीक्षा हो चुकी है और कुछ दिनों बाद फिजिकल परीक्षा होगी। लेकिन बिहार पुलिस कांस्टेबल के लिए पुरुषों को छह मिनट में एक दशमलव छह किलोमीटर की दौड़ पूरी करनी होती है। इसी तरीके से महिलाओं को पांच मिनट के अंदर एक किलोमीटर की दौड़ पूरी करनी होती है। लंबाई की बात करें तो सामान्य या ओबीसी वर्ग के पुरुष उम्मीदवारों की लंबाई एक सौ पैंसठ सेंटीमीटर होनी चाहिए। एससी एसटी वर्ग के उम्मीदवारों की हाइट 160 सेंटीमीटर होनी चाहिए। महिला उम्मीदवारों के लिए भी लंबाई 155 सेंटीमीटर तय की गई है। सामान्य या ओबीसी वर्ग के उम्मीदवारों की छाती की चौड़ाई बिना, छाती की चौड़ाई इक्यासी सेंटीमीटर और साथ ही छियासी सेंटीमीटर होनी चाहिए। एसटी और एससी वर्ग के उम्मीदवारों के लिए जो है उनासी सेंटीमीटर है। देखिए, अब यूपी की बात करते हैं। यूपी में पुलिस कांस्टेबल की भर्तियां चल रही है। यहां भी लिखित परीक्षा के बाद अब फिजिकल टेस्ट होंगे। यूपी पुलिस भर्ती परीक्षा में पुरुषों को 25 मिनट में साढ़े चार किलोमीटर की दौड़ लगानी होती है। वहीं महिलाओं को 2.4 किलोमीटर की ये दौड़ लगानी होती है। लेकिन अब कई तमाम सवाल उठ रहे हैं। देखिए, ये आपने समझ लिया कि आखिर हाइट कितनी होनी चाहिए, वेट कितना होना चाहिए, लेकिन अब आप ये समझने की कोशिश कीजिए कि सवाल क्यों उठ रहे हैं। jharkhand की भी बात कर लेते हैं। देखिए, यूपी, बिहार, jharkhand की पुलिस भर्ती प्रक्रिया को अगर आप देखेंगे तो सबसे ज्यादा जो है अधिक लंबी दूरी की दौड़ jharkhand उत्पाद सिपाही भर्ती के लिए कराई जा रही है। jharkhand में कई अभ्यर्थियों की मौत के बाद अब सवाल उठने लगा है कि आखिर jharkhand उत्पाद सिपाही भर्ती में अभ्यर्थियों को 10 किलोमीटर की दौड़ 60 मिनट में क्यों कराई जा रही है, जबकि यूपी पुलिस भर्ती में महज 4.8 किलोमीटर की दौड़ होती है और उसके लिए 25 मिनट का समय दिया जाता है, जबकि बिहार में 6 मिनट में डेढ़ किलोमीटर की दौड़ पूरी करनी होती है। तो jharkhand में इतनी दौड़ क्यों कराई जा रही है? कई रिपोर्ट्स में कहा गया कि लगातार अधिक दौड़ने से हार्ट अटैक के कारण अभ्यर्थियों की मौत हो रही है।